इसके जब हम पन्ने पलटते हैं तो एक से चौधा तक पन्ने एक क्रमवार तरीके से बारी-बारी करके आते हैं और जब चौधवा पन्ना आता है तब ये किताब अंत होती है परंतु तुरंत उसके बाद में दुबारा शुरू हो जाती है यही इसकी विशेष्टा है इस किताब से हम तमाम तरह की चित्र कथाएं कोई भी कहानी को पिरो सकते हैं कोई भी एक पिक्चर बुक एक चित्र कथा इससे बना सकते हैं कोई भी एक कहानी को पिरोने का एक बहुत ही सुन्दर सा तरीका है और इसको बनाना भी बहुत आसान है इसके लिए हमको दो कागजों की जरूद पड़ेगी दो स्क्वेर चौकौन कागज तो हम सफेद ये सफेद चौकौन है तो हमको इसमें से दो ये गड़ी है तो इसमें से दो सफेद चौकौर जिनको हम बड़े कागज से भी काट सकते हैं यह हमारे पास कटे-कटाए चौकून है और कितने चौकून है इसमें दो वर्ग है इनकी जरूरत पड़ेगी सबसे पहले तो यह जो चौकून है इसको हम 16 चोटे चोकूनों में बाटेंगे मोडेंगे 16 चोटे चोकूनों में उसका तरीका बहुत ही आसान है सबसे पहले कि हमने मधरेखा मोड़ी एक सिरे को दूसरे सिरे पर रखेंगे तो इसकी मधरेखा मिल जाएगी यह आपको मधरेखा दिखाई दे रही है बीच वाली अभी जो मधरेखा है अब दोनों बड़े सिरों को हम इस मधरेखा तक आकर के मोड़ेंगे जिस तरह से दो दर्वाजे बंद करते है अब यह देखे इसके चौथाई खंड हो गए दो चौथाई खंड हो गए इसी तरह से इस आदे खंड को भी हम दो हिस्सों में मोड़ लेंगे अब हम देखेंगे कि यह चार बराबर पट्टियों में बढ़ गए है बढ़ गया है यह चौकौन अब इसको हम ने इस तरह से पलट दिया और यहां पर भी इस तरह से अगर हम इसको चार हिस्सों में बाट देंगे तो यह सोला छोटे छोटे खंड होटे खंड में बढ़ जाएगा अगर बढ़ बढ़ गए तो फिर इसके चौथा ही खंड हो जाएगे और अंत में जो सबसे नीचे वाला सिरा है इस सिरे को भी इस मधर खंड लाकर के मूड़ेंगे तो अब यह चौकौन जो है सोला छोटे छोटे खंड हो में इस तरह से बढ़ जाएगा और यह दोनों ही कागजों को इस में कितनी तहें थी कागज की दो तहें थी हमने दोनों तहों को एक साथ मूल लिया तो हमको इनको अलग-अलग मूलने की ज़रूरत नहीं पड़ी अब इनको हम अलग-अलग कर देते हैं इस तरह दो चौकौर मिलेंगे हमको जिनकों की सोला छोटे-छोटे खानों के अंदर मूला गया अब एक चौकौर को ले करके और उसको मद में हम एक दो बार कसके मोड़ेंगे और जो इसकी मद रेखा है ये बीच वाली रेखा है इसको काट देंगे केंची से ले करके इस तरह हमको एक दो तीन चार चार लंबाई में दो चोड़ाई में चार बाई दो के दो टुकड़े मिल जाएंगे इन दोनों में भी इन दोनों में आठ आठ चौकौर है अब इनके हम दर्वाजे बंद कर देंगे मद्रेखा तक दोनों सिरे मूड देंगे तो इसको कहेंगे कि हम जैसे की दर्वाजा बंद करना आप देख सकते हैं यह खुला है दर्वाजा और यह हमने जैसे इसके दर्वाजे बंद कर दे है दूसरे हिस्से के साथ भी हम ऐसे ही करेंगे इसके भी दोनो दरवाजे और ये दूसर दरवाजा, दोनो दरवाजे बंद कर देए अब ये हमारे टुकले यहां पर नीचे रखे हैं अब जो दूसरा एक वर्ण था इसको इसकी भी मद्रेखा को हम को काटना है और इसको काटेंगे पर शुरू में पूरा नहीं काटेंगे इसको केवल इसके तीन ही हिस्से काटेंगे जो दूसरा वर्क था उसके हमने केवल तीन ही हिस्से काटें ये चौथा वाला ये छोटा सा हिस्सा है इसको हम बाद में काटेंगे और उसके बाद में इसको इस तरह से मूर देते हैं जैसे कि ये एक दो पलंग जैसे बन जाएं दो बैट जैसे बन जाएं आप देखेंगे कि यहां पर हमको ऐसा दिखाई देगा कि एक पलंग ये है और दो पलंग जैसे ये बन गए दो पलंग जैसे बन गए अब ये चो कट जहां पर कटावा हिस्सा है इन दोनों हिस्सों में हम पहले तो निशान लगाएंगे दो मैंने लाल रंगे निशान लगाएं हराँ यहां निशान लगाएं है इन दोनों हिस यहां पर हम गॉन लगाएंगे और गोन लगाने के बाद में जो मुड़े दर्वाजो वाला हिस्सा था उसको इस के साथ लाकर के इस प्रकार चुपका दें गे तो अभी देखे, मैं उन हिस्सों में गोंद लगाऊंगा, नीचे रख करके, यहां पर भी दो हिस्से हैं, यहां पर भी दो हिस्से हैं, जहां पर, अब यहां के जोल, जहां पर लाल क्रॉस लगे हैं, उन चारो वर्गों में, मैं थोड़ा थोड़ा सा गोंद लगाऊंगा, एक, दो, तीन और ये चार चार में गोंड लगाया और अब इनको बिलकुल एक दूसरे के उपर जिस्से की लाल ये चौकौन है एक दूसरे के उपर आकर के चपक जाए एक के उपर एक आप ये देखे येदर है लाल वाला इसको इसको उपर रखा और चिपका दिया और इसको आप एक खड़ी स्थिती में देख सकते हैं ये इस तरह से बन जाएगा तो ये तो दू हमारे पलंग है जो अभी भी इधर जुड़े वे हैं और अब ये जुड़ा वाला हिस्साम काट देंगे अब ये दुनों जो डबल बैट थे वो लग भग अलग अलग हो गएं और यहां पर भी हम उसी तरह से दो चौकोरों पर गोन लगाएंगे और लाल क्रॉसों को लाल कट्टम काट के उपर चिपका देगे अब ये देखें और ये जो है इसको इसके ऊपर ही पिलकुल ला करके अब इस सिति में आपको ये पिलकुल दिखाई देगा कि ये तो एक सिंगल बैट हो गया ये डबल बैट हो गया दो पलंग हो गया ये और ये इसका सिरहना या हेड रेस्ट हो गया और इसका ये पाइदान या फुट रेस्ट हो गया और इन तुक के दर्वाजे आप देख रहे हैं ये दोनों दर्वाजे जो हैं सिरहने और पाइदान के वो एक दूसरे के आमने सामने हैं ये दोनों बिलकुल आमने सामने हैं तो एक तरह का ये खिलोना जो है ये एक दोहरा बेड है दो पलंग है जो बिलकुल आजू बाजू है और ये उनका सिरहना है और ये उनका पाइदान है और इस तरह से जो ये दो कबजे बनते हैं वही इसकी खुबसूरती है और जिसकी वज़ा से इसको हम अंतखीन घुमा सकते हैं. जब तक हमारी मरसी चाहए इसको खोल सकते हैं अब जोब आप इसको खोलेंगे तो हमको क्या दिखेगा कि एक सिर्टी पर इसमें एक हमu चौकौन जैसे दिखाई दे रहा है. ये चौकौन है. इसको दुबारह कोला तो हैं एक वेर वर्ग आ जाता है तो इसको हम अपना एक कुछ एक मील का पत्थर जैसा मान सकते हैं और इसके बाद क्रॉस के बाद जो स्क्वेर है जो वर्ग है उस पे हम अंक लिखना शू कर सकते हैं जैसे उधारन के लिए इसमें हमने एक दो तीन चार अब आप ये देख सकते हैं ये बिल्कुल स् जो को हमने खोला तो फिर हमको दोबारा एक स्क्वेर दिखाई दिया और इसमें हम आगे के चार अंक चार के बाद में पांच छे साथ आठ चार अंक और लिख सकते हैं इसको भी आप देखे ये चार और अगे मरे अब पांच छे साथ आठ हो गए उसके बाद इसका बीच बीच वाला जो हिस्सा है इसको दोबारा खोलेंगे फिर तीसरी बार भी हमको एक एक वर्ग दिखाई देगा और यहां पर हम चार और अंक लिख सकते हैं आठ के बाद आएगा इसमें नो दस ग्यारा और बारा अब बारा तक तो इसमें प्रश्ट आ गए जो हमको के बाद में या बीच वाला जो हिस्सा है इसका या बीच वाली जो धूरी हमको दिखाई दे रही है यह यह मोड जहए अगर इसको खोलेंगे तो दो छोटे छोटे से दर्वाजे खूल जाएंगे और ये सा हिस्सा हो जाएगा इसका 13 और ये हो जाएगा 14 यहाँ पर हम अंतिम दो अंक 13 और 14 लिख करके अब ये आप देखें ये अंतिता हमारी पूरी किताब बन गई चौधा प्रश्टों की किताब और इसको हम दुबारा पुना खोल सकते हैं तो आपको एक दो तीन चार दिखाए दिए उसके बाद खोला तो पांच छे साथ आठ दुबारा खोला नौदस ग्यारा बारा और अंत में इन दुनों दरवाजों को खोलेंगे तो अंत इन दुनों खंड 13 और 14 दिखाए देते हैं और जैसे ही चौधा प्रश्टा आता है इसका ये किताब दुबारा श्रू हो जाती है और एक दो तीन चा पांच छे साथ आठ नौदस ग्यारा बारा तेरा चौधा इसको हम एक बार और बनाने की चेश्टा करेंगे कि अगर आपको इसमें कोई कठनाई महसूस होई हो तो उसको आप समझ जाएंगे पर असल में ये बहुत ही आसान है हम इसको दुबारा बनाएंगे और इसके लि और इस वरगाकार कागज को हम सोला चोटे खानों में पहले मोलेंगे चार इस दिशा में और चार आड़े और चार खड़े तो सबसे पहले एक सेरे को दूसरे सेरे पे रखेंगे तो हमको एक मत्रेखा मिल जाएगी यानि ये दो आयतों में विभकत होगया और फर इसके ऊपरी सेरे को मत्रेखा तक लेकर जाएगे तो ये एसके दो चौथाई खंड बन जाएंगे नीचे वाले हिस्से को भी बीच की रेखा तक लाएंगे तो ये कागस अब लेटी स्थिती में चार बराबर खंडों में बढ़ गया है तो इस तरह ये चौकोर 16 छोटे चौकानों में बढ़ जाएगा और ये हमने दोनो दोनो जो स्क्वेर से दोनो वर्क थे उनको एक खटा मोड लिया कि हमको दो बार मेहनत ना करने पड़े अब इनको हम अलग-अलग कर देते हैं अलग-अलग करके फाल देते हैं तो आब हमारे पास हमें दो इस तरह के वर्क बन जाएंगे ये दो स्क्वेर से हैं दो वर्क हैं जो 16 छोटे-छोटे खानों में बटे वे हैं अब हम एक वर्ग को लेंगे उसको मधर एखा पे मोड़ेंगे एक दो बार कसके मोड़ा नाखून से मोड़ा और इसको बीच में फाल देंगे दो टुकड़े हो गए और इसके दोनों दर्वाजों को बंद कर देंगे यह देखें दर्वाजों को बंद करने का मतलब यह है कि यह चार बाए दो का टुकड़ा है तो इसके दोनों उसरे जैसे दो पल्लों का दर्वाजा होता है ऐसे बंद करते हैं दूसरा जो एक वर्ग है इसको भी हम मोडेंगे इसकी जो मद्रेखा है और इस मद्रेखा को शुरू में पूरा नहीं काटेंगे केवल इसके तीन हिस्से तीन खंड ही काटेंगे और इसको हम कैची से भी एक खंड ये हमने तीन हिस्से इसके काटने है और उसके बाद में इसको इस तरह से मोड देंगे कि एक डबल बेड जिसे एक पलंग ये हो गया और दूसरा पलंग ये हो गया और ये दूनों पलंग आपको यहां दिखाई दे रहा है कि इस और ये दूनों पलंग अलग अलग है अब ये दूनों पलंगों में जो हमारे पहले वाले टुकुले थे इनको गोन लगा करके इस तरह से चिपका देंगे जिससे कि ये इसका क्या बन जाएगा एक तरह से इसका सिरहना बन जाएगा अब ये दोनों पलंग जो हैं आपस में इस सिरहने के दोरा चिपक गए आपस में मिल गए अब ये सा जो हिस्सा था पलंगों का जो अभी भी जुड़ा है इसको हम काटके अलग कर सकते हैं ये देखें अब इस प्रकार ये दोनों पलंग बिलकुल ही अलग अलग हो जाएंगे और इन में भी हम दो निशान लगाएंगे और जो इसके इसका जो पाइदान है इसमें भी दो दो निशान लगाएंगे और जिन खानों में क्रॉस बने हैं उन में गोन लगा करके उनको एक दूसरे के ऊपर जम के चिपका देंगे एक दूसरे के ऊपर रख करके और चिपका देंगे तो इस तरह से ये खेल का धाचा बन जाएगा अब आप बहुत स्पश रूप में देख सकते हैं कि ये एक सिंगल पलंग है ये दोहरा एक डबल बेड हो गया है दोनों बेड अलग अलग है ये इसका ये सवाला जो है हमको क्या दिखाई दे रहा है ये इ क्रुनों पलंग अब ये दो जो इसके कब्जेए जैसे है एक ये से हैं उसकी ही वजये से ये खिलोना इस प्रकार मज़धार तरेके से खुलता है और खुलता ही रहो के इसकी सबसे मज़धार बात ये है कि आप इस चोधैप्रष्टो की किताब से कोई भी चितr का था कहानी आपको सूजे और उस कहानी को अगर आप चौधया चरणों में बाच सके तो हर एक पन्ने पे आप एक नया चित्र बना सकते हैं कहानी की कुछ लाइने लिख सकते हैं एक चिडिया थी वो पेड पेठी थी उसे नदी में चिडिय को डूपते हुए देखा चिडिया जट से एक पत्ता तोड़कर लाई और नदी में डाल दिया चिडि पत्ते पचड़ी चिडि डूपने से बच गई चिडि पत्ते पर बैठी बैठी नदी के किनारे पहुची एक शिकारी चिडियों का शिकार कर रहा था उसने चिडिया की ओर निशान असादा ये वही चिडिया थी जिसमें चिडि की जान बचाई थी चिडि ने जट से शिकारी के हाथ में काटा उससे शिकारी का निशाना चूप गया चिडिया फुर से उड़ी उसने चीटी को धन्यवाद कहा झाल